डीआई में नेक्स्ट क्वेश्चन टाइप जो हम लोग अभी करने जा रहे हैं, इसको क्या बोलते हैं? केसलेट बोलते हैं। केसलेट का मतलब होता है जहां इंफॉर्मेशन वर्ड्स में दे रखी होती है, किसी भी तरह का ग्राफ नहीं यूज किया जाता। डीआई है या पजल्स हैं या केसलेट टाइप के क्वेश्चंस हैं डीआई के, इन सब में सबसे पहली इंफॉर्मेशन या सबसे पहला स्टेप आपका ये होना चाहिए कि आप डेटा को ऑर्गेनाइज करो। डेटा को सही तरीके से ऑर्गेनाइज अगर आप कर लोगे तो क्वेश्चंस आपसे बड़े आसानी से होने लगेंगे, ठीक है। तो आपको डेटा को सही तरीके से ऑर्गेनाइज करना है। देखो जैसे मैं करके बताता हूँ। Ritu's expense out of her total expenditure in a trip is in between expenses, accommodation expenses, travel expenses, ठीक है, पहला ट्रैवल एक्सपेंस, दूसरा एकोमोडेशन एक्सपेंस और तीसरा शॉपिंग एक्सपेंस, ठीक है, in the ratio five is to four is to three. इनका अनुपात दे रखा है पाँच, चार और तीन, यानी अगर पाँच रुपए उसने आने जाने में खर्च किया, चार रुपए ठहरने में खर्च किया, एकोमोडेशन का मतलब होता है होटल, ठीक है, जहां आपने रुका, जहां आपने ठहरे, व्हाटएवर, और शॉपिंग का मतलब तो आपको पता ही है, ठीक है। तो इस तरीके से इस अनुपात में खर्च किया गया है। Out of the total expenses ही, अच्छा ऊपर शी, यहाँ शी होना चाहिए था ना, ऊपर हर है तो यहाँ शी होना चाहिए था। She spent on bus tickets, जो ट्रैवल एक्सपेंसेस हैं उसका पच्चीस प्रतिशत उसने बस में खर्च किया, ठीक है, पच्चीस प्रतिशत बस में खर्च किया, और साठ प्रतिशत जो है वो एयर टिकट में खर्च किया, कहीं बस से ट्रैवल कर रही हैं, कहीं एयर से कर रही हैं, ठीक है। And the remaining expenses are saved, बचा हुआ सेव हो गया। तो भैया कितना खर्च कर दिया, पिचासी प्रतिशत खर्च किया, तो सेव कितना हुआ बच्चों, पंद्रह प्रतिशत, ठीक है ना, पंद्रह प्रतिशत सेव हो गया। ये बात हमें समझ में आ रही होगी। Okay, all the accommodation expenses are spent on hotels. Accommodation का पूरा पूरा खर्चा हो गया, यानी कि यहाँ पे सेविंग की अगर मैं बात करूं तो यहाँ सेविंग हमारी पंद्रह परसेंट है, यहाँ पे सेविंग कितनी है, जीरो परसेंट है, ठीक है भाई। And out of the total shopping expenses पचास प्रतिशत is spent on tax free product, ठीक है, पचास प्रतिशत जो है वो टैक्स फ्री प्रोडक्ट पे इन्होंने खर्च किया। और सैंतालीस दो बटे नौ, अगर मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करने का प्रयास करूं तो कितना हो जाएगा, सैंतालीस गुने नौ है, सैंतालीस गुने नौ कितना हो गया, तिरसठ, और छः छत्तीस और छः बयालीस है, प्लस दो, यानी कि चार सौ पच्चीस आ रहा है। एक बार देख लेना तुम भी, तुम लोग भी हैं, चार सौ पच्चीस बटे नौ परसेंट इतना आ रहा है मेरा ये, ठीक है। एक बार ये आप दोबारा से इसको देख लीजिएगा, अगर आपको कहीं कुछ अगर लगे तो, है ना, मेरे ख्याल से तो ये ठीक होना चाहिए। चार सौ पच्चीस बटे नौ परसेंट आ रहा है, ठीक है, ओके।
स्पेंड ऑन फुटपाथ, और बाकी अगेन सेव हो गया। तो ठीक है, सेविंग पे ही ध्यान देते हैं। तो अगर ये पूरा सैंतालीस होता तो हमारे पास कितना हो जाता, तीन परसेंट होता। तो तीन परसेंट में कितना कम, सात बटे नौ कम, यानी कि दो सही सात बटे नौ परसेंट इतना यहाँ पे सेव हुआ है। ठीक है, अगर इसको हम लोग सिंप्लीफाई करें तो कितना हो जाएगा, अट्ठारह और सात पच्चीस, यानी कि पच्चीस बटे नौ परसेंट यहाँ पे सेव हो रहा है। समझ रहे हो बच्चों? ठीक है, अच्छा लूसीफर ने आंसर बता दिया एटी फोर थाउजेंड, बहुत बढ़िया बेटा, अभी देखते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे पास हमने सेविंग्स देख लिए, कितने कितने सेविंग्स हैं। आगे देखते हैं क्या कह रहे हैं। टोटल सेव्ड अमाउंट इज सत्रह हजार पाँच सौ। बहुत बढ़िया। देखो अच्छी बात यह है ना कि ये इस तरह के क्वेश्चन में तुमने जो इन्फॉर्मेशन और जो टाइम तुमने इन्वेस्ट किया, अपनी एनर्जी इन्वेस्ट की, एक बार तुम अगर इसमें वैल्यूज निकाल लेते हो तो वो एक नहीं एक से अधिक जितने भी क्वेश्चन हैं, दो हैं तीन हैं जितने भी हैं, तुम उन सबको एक, एक ही इकट्ठे कर लोगे। तो ये जो तुम्हारा टाइम यहाँ पे लग रहा है ये वर्थ है, क्योंकि तुम आने वाले क्वेश्चन में तुम्हें टाइम लगाना नहीं पड़ेगा, फटाफट से हो जाएगा सॉल्व। एक कैलकुलेशन में तो करना पड़ेगा, इनिशियली करना पड़ेगा। आओ चलो करके देखते हैं। तो मान लेते हैं ट्रैवलिंग में फाइव एक्स खर्च हो रहा है, यहाँ पे फोर एक्स खर्च हो रहा है और यहाँ पे थ्री एक्स खर्च हो रहा है। ठीक है, बिकॉज अनुपात दे रखा है तो हम एग्जैक्ट वैल्यूज तो जानते नहीं है। तो पंद्रह प्रतिशत किसका, फाइव एक्स का, पंद्रह प्रतिशत फाइव एक्स का। बहुत बढ़िया, ये रहा आपके पास पंद्रह प्रतिशत। पच्चीस बटे नौ, पच्चीस बटे नौ प्रतिशत अगर मैं करूंगा तो नीचे नौ सौ आएगा, किसका, थ्री एक्स का। ये वाली चीज हमें दे रखी है बेटा सत्रह हजार पांच सौ। क्या x का मान नहीं निकल के आ गया बताओ? X का मान निकल के आया कि नहीं? आइए जरा देखते हैं कितना आ रहा है। तो ये हमारे पास हो गया, आ, क्या इसको तीन से कैंसिल कर दिया जाए? कर देते हैं, तो ये तीन सौ हो जाएगा, है ना, तीन सौ हो जाएगा तो इसका ल स पर तीन सौ हो जाएगा। और चाहो तो और थोड़ा बहुत कैंसिल कर लो, जैसे पच्चीस से कैंसिल हो रहा है तो पच्चीस से भी कैंसिल कर डालो यार। तो तीन सौ है तो कितना हो जाएगा, तीन और चौक बारह, बारह हो जाएगा। ठीक है, तो ये x बटे बारह आ जा रहा है। यहाँ ये भी पच्चीस से चला जाएगा, यहाँ ऊपर तीन रह जाएगा और नीचे चार रह जाएगा। समझ रहे हो, थ्री एक्स और यहाँ पे एक्स रह गया। थोड़ा सा मैं सिंप्लीफाई कर देता हूँ, यहाँ पे ये ट्वेल्व एक्स आ गया आपके पास, तो यहाँ पे तीन तीन नाइन एक्स हो गया और यहाँ पे एक्स हो गया। ये तुम्हारे पास सत्रह हजार पाँच सौ है। एक्स का मान बिना ज़्यादा कैलकुलेशन के, ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ रही है, बारह से गुना करोगे और दस से विभाजित करोगे। ठीक है, बारह पंजे साठ, ठीक है, हाथ में छः, बारह सत्ते चौरासी, चौरासी और छः नब्बे, नौ और ये इक्कीस। एक्स का मान तुम्हारे पास कितना निकल के आया, इक्कीस हजार। इन्होंने बोला एकोमोडेशन में कितना खर्च हुआ, तो एकोमोडेशन में कितना खर्च हुआ बेटा, फोर एक्स। फोर एक्स का मतलब कितना हो गया, चौरासी हजार। ठीक है, एक बार आपने ये इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर ली है तो इसके बाद अब इस क्वेश्चन में कुछ खास रह नहीं गया है। ठीक है, I hope this is clear. Next question मैं इसका पिक करूंगा।
Ritu's total expenditure of the trip is, trip में टोटल कितना खर्च किया यहीं से देख लेते हैं। टोटल अगर हम देखें तो टोटल कितना हो रहा है, five x plus this plus this कितना हो गया, ट्वेल्व एक्स हो गया, राइट, ट्वेल्व एक्स हो गया। और एक्स का मान हमें दे रखा है इक्कीस हजार, तो बारह को अगर इक्कीस से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन जीरो तो पहले लगा दो, बारह एकम बारह, हाथ में एक, चौबीस और एक पच्चीस, यानी दो लाख बावन हजार। बड़े पैसे खर्च कर दिए यार इसने, दो लाख बावन हजार बहुत पैसे खर्च कर दिए रितु ने, राइट। तो इस तरीके से हमें ये बात समझ में आ जाती है बच्चों कि टोटल इन्होंने कितने एक्सपेंस किए हैं, बल्कि इनका बजट कितना था ना, इतना इन्होंने एक्सपेंस नहीं किया है। Total amount on the trip is, इन्होंने कितना खर्च किया इसकी बात नहीं बोली गई है। अगर खर्च की बात की जाती तो हम दो लाख बावन हजार में से वो सेविंग को हटाते, ठीक है। तो इसका आंसर इस प्रकार से हो जाएगा। ओके, अभी मैं नेक्स्ट सेट में ग्राफ टाइप थोड़ा सा चेंज हुआ है, देखा जाए है तो बार ग्राफ, लेकिन इसको क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे कम्युलेटिव बार ग्राफ, ठीक है। तुम लोगों ने नाइन टेंथ क्लास में स्टैटिस्टिक्स पढ़ी होगी, उसमें ये चीजें तुमने जरूर से पढ़ी होंगी, right. Cumulative bar graph, cumulative का मतलब क्या होता है, इकट्ठे सबको मिला के, ठीक है। आओ पहले इस ग्राफ को समझेंगे और फिर एक एक करके इसकी क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The following bar graph shows the percentage breakup of a person's salary from the year 2001 से लेके 2005 तक, ठीक है। ये उसकी सैलरी का ब्रेकअप दे रखा है, डिफरेंट ईयर्स हैं 2001 से 2005 तक। सबसे नीचे वाली सेविंग्स है, यानी मैं इसमें क्या कह रहा हूँ, देखो यहाँ जाना है ना, ये देखो कैलिब्रेटेड है, राइट। देखो ये 10 भी कैलिब्रेटेड है, कितने पार्ट में है, एक दो तीन चार पाँच, यानी क्या होगा, ये दो होगा, फिर चार होगा, फिर छः होगा, फिर आठ होगा, फिर दस होगा। तो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हम लोग निकाल पाएंगे, ठीक है। यहाँ हमें रफ एस्टिमेट करने की जरूरत नहीं है। जैसे अगर मैं 2001 के डेटा को थोड़ा आपके लिए सेग्रीगेट करके बताऊं, 2001 का डेटा मैं स्टडी कर रहा हूं, ठीक है, जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल। तो 2001 में मैं देखना चाहता हूं कि सेविंग कितने परसेंट हो रही है, ईएमआई में कितना प्रतिशत खर्च हो रहा है और ट्रांसपोर्टेशन में कितना प्रतिशत खर्च हो रहा है, ऐसा हम देखना चाहते हैं। तो सेविंग मैंने देखा जीरो से लेकर के और 40 से नीचे एक डंडा है वहां पे, यानी मैं क्या अड़तीस प्रतिशत बोलूं, बोलो भाई, एट थर्टी एट परसेंट बोल रहा हूँ, ठीक है। सिमिलरली ईएमआई में देखा तो ईएमआई ये कहाँ जा रही है, साठ तक जा रही है। कहाँ से साठ तक जा रही है बेटा, ये कहाँ से साठ तक जा रही है, ये जा रही है अड़तीस से लेकर के साठ तक। तो अड़तीस से साठ कितना हो गया, बाईस हुआ क्या, यानी ईएमआई में कितना खर्चा हो रहा है बेटा, बाईस परसेंट खर्चा हो रहा है। ट्रांसपोर्टेशन साठ से लेके सौ परसेंट जा रही है, यानी ट्रांसपोर्टेशन में कितना खर्च हो रहा है, चालीस परसेंट। तो इस तरीके से आप किसी भी वर्ष का एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन निकालेंगे।
मेरी बात समझ में आई? एक बार फिर से करके बताता हूँ। Let's do it one more time. Let's say इस बार 2004 के लिए करते हैं। आइए इस बार 2004 के लिए करते हैं। देखते हैं कि 2004 में हमारी सेविंग्स कितनी है, ईएमआई कितना प्रतिशत गया और ट्रांसपोर्टेशन में कितना प्रतिशत खर्च हुआ। तो 2004 के लिए हमने देखा, ये सेविंग नीचे वाली इंफॉर्मेशन है, कहाँ तक जा रही है देखो, 60 से एक डंडा नीचे, एक डंडा नीचे मतलब 2 पॉइंट नीचे, यानी कितना बोल दूं, 58 बोल दूं, ठीक है, 58%। उसके बाद 60 से एक डंडा नीचे, और ये हमारा जो दूसरा वाला है ईएमआई वाला, ये कहाँ तक जा रहा है बच्चों, ये देखो, ये तुम्हारा अस्सी वाला है, बिरासी, बिरासी और चौरासी के बीच में है। ध्यान से देख लो बेटा, ध्यान से देख लो। आगे जब ये हम इसमें आगे बढ़ेंगे तो ये इतना ग्राफ जो है इतना माइन्यूट नहीं होगा, मतलब इतना जूम नहीं होगा, थोड़ा छोटा हो जाएगा, तो ध्यान से समझना है, ठीक है। तो ये 80 वाली लाइन ये है हमारे पास, बिरासी और चौरासी के बीच में, यानी कितना, तिरासी, ठीक है। तो तिरासी है 83, तिरासी मतलब 83, ओके। तो 83 और 58 का जो डिफरेंस होगा वो हमें आंसर देगा, है ना, बिकॉज 83 और 58 का डिफरेंस देख लो कितना आ रहा है। तो 13 में से 8 गया तो 5, और इधर 7 में से गया तो 2, तो ये 25% आ रहा है। ईएमआई मेरा कितना आ रहा है, 25% आ रहा है। और अगर हम इससे आगे बढ़ते हैं तो ये 83 से लेकर के 100 तक जा रहा है, तो यहाँ तो कोई टेंशन नहीं है, ये हमारे पास कितना हो जाएगा, 17% हो जाएगा। समझ में आ रही है बातें आप लोगों को, राइट? यहाँ तक सब कुछ क्लियर है बेटा, ठीक है। चलो आओ अब क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। Let's see what do we have in the questions. अभी तो सिर्फ मैंने तुम्हें डेटा को रीड कैसे करना है ये बात सिखाने की कोशिश की है। आई होप ये कोशिश मेरी कामयाब रही होगी। अगर कोई परेशानी है तो आप पूछिए, चैट बॉक्स आपके पास है, आप उसमें चैट बॉक्स में जाइए पूछिए। अभी लूसीफर का रिप्लाई आया था, आई कुड रीड इट, इन्होंने 83 बोल दिया था, बिल्कुल सही है, शाबाश, ठीक है। तो यहाँ तक सब कुछ क्लियर है। क्वेश्चंस के फॉर्म में अब आगे सीखना शुरू करते हैं, आइए देखते हैं। Let's see, so will take up this question. यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है, इसको देखेंगे, है ना। यहाँ थोड़ा सा ग्राफ छोटा हो जा रहा है बिकॉज हमें सॉल्यूशन स्पेस के लिए चाहिए था, तो इन्फॉर्मेशन हमने पीछे कैलकुलेट कर ली है। देखते हैं क्या है। If the ratio on savings, if the ratio of saving in 2002 and 2005, ठीक है, सेविंग 2002 और सेविंग 2005, ये जो अनुपात दे रखा है ये सात बटे पांच दे रखा है, समझ रहे हो भाइयों, ठीक है। अब 2005 का मैं यहाँ पे ये देखूंगा कि 2002 में कितना प्रतिशत सेविंग है। देखो 40 से एक ऊपर है, यानी 42% है, राइट। दिस इज 42% of total earning of 2002, right? भाई टोटल अर्निंग का ही तो होगा, समझ रहे हो कि नहीं? टोटल हर जगह पे सेम नहीं है। 2005 का देखूँगा जरा, तो 2005 का हमारे पास, अ, सेविंग कितना है बेटा? This is coming out to be 30%, बहुत बढ़िया। This is coming out to be 30% of total earning of 2005। यहाँ पे ये वाली चीज हमें 7/5 दे रखी है, तो क्या हमें यहाँ से सबसे पहले क्या पता लगा? आपको ये पता लग गया कि टोटल जो है 2002 और 2005 का उसका अनुपात कितना है। देखो ये 7-5% है, नी-, ऊपर भी जीरो हंड्रेड से डिवाइड करोगे, नीचे भी 100 से डिवाइड करोगे, बात एक ही है, हंड्रेड हंड्रेड ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा और ये तुम्हारे पास आसानी से आ जाएगा। ठीक है, ये तुम्हारे पास 7 से गया, अरे सब कुछ कैंसिल हो गया, यानी कि इनकी अर्निंग क्या है, सेम है। 2002 और 2005 में टोटल अर्निंग कितनी थी, 1/1 है, मतलब सेम है। अब क्या बोला गया, then what is the ratio of EMI in 2002 and 2005। बहुत बढ़िया, 2002 और 2005 में ईएमआई की रेशियो देखनी है। ईएमआई क्या था, सेकंड वाला था। आओ जरा देखते हैं कितना जा रहा है भाई। ये हमारे पास 42 तक गया था और ये कहाँ तक जा रहा है बेटा, 82 तक जा रहा है। तो ये ऊपर 40 आ गया, 82 और 42 के बीच का अंतर 40 हो गया। 2005 में मैंने ईएमआई देखना शुरू किया तो ये 30 से लेकर के कहाँ तक गया बेटा, 30 से लेके 60 और 70 के बीच में, 60 और 70 के बीच में कितना, 65 बोल दें तो 65 और 30 यानी अंतर आ गया 35। ठीक है, अगर मैं इसका अनुपात लूँगा तो क्या मैं 8/7 कहूँगा, 8/7 कहूँगा। ठीक है, सी ऑप्शन हमारा इसमें आंसर आना चाहिए। लूसीफर ने 3 जवाब दिए हैं, eight is to eight, eight is to seven, C option Shreyanshi, very good, बहुत बढ़िया, शाबाश। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन क्या है, कैसे उसको पढ़ना है और कैसे क्वेश्चन, तो क्वेश्चन बड़ा आसान था ये, है ना, बहुत आसानी से आपने इसको डिकोड कर दिया। ऑलराइट, चलिए आगे बढ़ेंगे। हालाँकि मैं इसमें बताऊँ थोड़ा और सोच के, तो इसमें टोटल अगर हम नहीं भी निकालते तो भी इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। बताओ क्यों? इसलिए यहाँ टोटल निकालने की जरूरत ही नहीं थी, राइट। इसलिए क्योंकि जो टोटल हमारे पास यहाँ पे था वही टोटल यहाँ पे था। अगर ये सेम नहीं भी होता तो भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ऊपर नीचे अल्टीमेटली वो रेशियो उतनी मेंटेन रह जाती। ठीक है, तो इसीलिए ये डायरेक्टली हमारा परसेंटेज से भी ये उत्तर हमारे पास आ जाता। हाँ, अगर एग्जैक्ट नंबर्स निकालना पड़ेगा तो टोटल देखना पड़ेगा। ठीक है, आओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं इस बात को। अभी, अ, 2-3 मिनट के बाद ये मीटिंग आपकी ऑफ हो जाएगी, तो परेशान मत होना। मैं इमीडिएटली अभी अभी तुम्हें जूम पे हम लोग क्लास कर रहे हैं, है ना, Youtube पे मैं बाद में अपलोड भी कर दूँगा आपके लिए। तो इमीडिएटली जो है विद इन टू मिनट्स में आपको एक और आईडी पासवर्ड क्रिएट करके आपको भेजूंगा, आप फिर से लॉगिन करेंगे और जो और अच्छे क्वेश्चंस अभी बचे हुए हैं आज की क्लास में मैं उसको भी डिस्कस करना चाहूंगा, ठीक है। तो अभी ऑफ हो जाए तो परेशान मत होना, आप इमीडिएटली आपके TELEGRAM ग्रुप पे मैं फिर से NBA BAREILLY जो आपका TELEGRAM चैनल है उस पर मैं डिटेल्स भेज दूंगा। चलो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारे पास, देखते हैं क्या है। If the saving in 2002 is thirty fifth, thirty fifth का मतलब क्या होता है? थर्टी फिफ्थ का मतलब होता है एक बटे पैंतीस, ध्यान रखना। Thirty fifth of the saving of 2004, बहुत बढ़िया। Then what is the total expenditure spent on transport in 2002? 2002 में कितना हमारा खर्च हुआ है? Given that total expense in 2004 is एक लाख पिछहत्तर हजार। अच्छा भाई ठीक है, चलो देखते हैं। तो 2004 का जो टोटल खर्चा है वो कितना है? एक लाख पिछहत्तर हजार है। अब ये बताओ 2004 के बारे में जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है क्यों ना हम वहीं से शुरुआत करें। तो मैं देखूंगा कि 2004 में ये 60 से 2 कम यानी कि अंठावन प्रतिशत क्या है यहाँ पे सेविंग है। बड़ा जबरदस्त सेव कर रहा है ये, यानी खर्चा कितना कर रहा है, खर्चा कितना कर रहा है, बयालीस परसेंट खर्च कर रहा है। तो यहां से हमें ये बात समझ में आनी चाहिए थी कि थोड़ा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, है ना। और एग्जाम में मैं इस क्वेश्चन को हाईलाइट करके आगे बढ़ जाऊंगा, टाइम बचेगा तो करूंगा, नहीं तो आगे करूंगा। फिलहाल अभी हम क्लास में हैं तो हम करेंगे। तो बयालीस परसेंट ऑफ टोटल अर्निंग, ये एक्सपेंसेस हैं, ध्यान रखना, ये एक्सपेंस दे रखा है। तो बयालीस परसेंट ऑफ टोटल अर्निंग किसके बराबर है? एक लाख पिछहत्तर हजार के बराबर है। समझ रहे हो बालकों? ठीक है, तो यहां से हमें टोटल की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो चलो टोटल देख लेते हैं कितना आ रहा है। टोटल हमारे पास, कैलकुलेशन पूरी नहीं करेंगे, इसको एज इट इज मैं रहने दूंगा। कोई भी चीज अगर कैंसिल हो रही है तब तो ठीक है, नहीं हो रही है तो I leave it like that, ठीक है। ये छः से जा रहा है, छः और सात नहीं जाएगा, कैंसिल नहीं होगा, है? सात से भी कैंसिल नहीं है, सात से कैंसिल हो रहा है हालांकि, है। चलो कैंसिल कर लेते हैं, हो रहा है तो सात से कैंसिल हो रहा है तो कर लेते हैं। तो ये हो गया छः से और सात से गया तो ये हो गया दो गुना और पैंतीस, पैंतीस यानी कि पाँच और ये, ठीक है, तो पच्चीस हज़ार और गुने सौ बटे छः आ रहा है, ठीक है। अभी ये क्लास ऑफ होने वाली है बेटा, तो मैं इसको यहीं पे ऑफ कर देता हूँ और फिर से आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड क्रिएट करता हूँ, ठीक है, because less than one minute is left, तो इसको यहीं पे ऑफ करके फिर से आईडी आपको भेज रहा हूँ वन मोर टाइम।